तो ओडीआई वर्ल्ड कप में उलटफेर का दौर जारी है और एक बार फिर अफगानिस्तान ने बड़ा उलटफेर करते हुए इंग्लैंड के बाद पाकिस्तान को भी हरा दिया है। अफगानी टीम ने विश्व कप में तहलका मचा रखा है और लगातार उनकी चर्चाएं हो रही हैं। पाकिस्तान को हराने के बाद जिस तरह से खबरें सामने आ रही है कि अफगानिस्तानी टीम ने इस विश्व कप में एक अलग ही अंदाज दिखाया। इस बीच अफगानिस्तान की जो खिलाड़ी हैं Ibrahim Zadran, उन्होंने सत्तासी रन की पारी खेली और इस जीत में अहम भूमिका निभाई। उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच अवार्ड दिया गया और प्लेयर ऑफ द मैच अवार्ड देने के बाद जो उन्होंने बयान दिया है वो काफ़ी वायरल हो रहा है। दरअसल उन्होंने अपने इस अवार्ड को पाकिस्तान में रह रहे उन अफगानिस्तानी शरणार्थियों को डेडिकेट किया है जिन्हें अब पाकिस्तान छोड़ने के लिए कहा जा रहा है एक नवंबर तक। तो अपना जो अवार्ड है उन्होंने उन्हें समर्पित किया है। इसी बीच अगर हम बात करें अफगानिस्तान की टीम की तो एक अलग ही अप्रोच यहां पर पाकिस्तान के खिलाफ मैच में देखने को मिली। इंग्लैंड को ज़रूर हराया था दिल्ली में खेले गए मैच में, लेकिन इसके बाद अफगानिस्तानी टीम का जो रंग यहां पर देखने को मिल रहा है, जिस तरह से खिलाड़ियों में जोश है, जो कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है, वाकई पाकिस्तान की टीम अफगानी टीम के मुकाबले बैकफुट पर नजर आई। कॉन्फिडेंस बहुत ही कम नजर आया, चाहे वो फील्डिंग हो पाकिस्तान की, चाहे वो बैटिंग हो, चाहे वो बॉलिंग हो, स्पिनर्स को विकेट नहीं मिल पा रहे थे। और जिस तरह से आठ विकेट से अफगानिस्तान ने इस मैच को जीता है, चर्चाएं लगातार टीम की हो रही हैं। स्कोर की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान ने सात विकेट खोकर मैच में दो सौ बयासी रन बनाए थे और और अफगानिस्तान ने महज दो विकेट खोकर इस लक्ष्य को हासिल कर लिया। अफगानिस्तान की तरफ से रहमुल्लाह गुरबाज ने पैंसठ रन बनाए, Ibrahim Zadran ने जैसे कि Ibrahim Zadran ने सत्तासी रन की पारी खेली, जैसा कि मैंने आपको बताया। हशमतुल्लाह शहीदी ने अड़तालीस रन बनाए और रहमत शाह ने भी सतहत्तर रन की पारी खेली। तो बहुत ही शानदार प्रदर्शन यहाँ पर अफगानिस्तान की टीम की तरफ से देखने को मिल रहा है और ये बयान भी काफ़ी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, क्योंकि हर कोई प्लेयर जो है वो अवार्ड को किसी न किसी को डेडिकेट करता है, लेकिन यहाँ पर जिस तरह से Ibrahim Zadran ने इस अवार्ड को डेडिकेट किया है उन अफगानियों को जिन्हें पाकिस्तान छोड़ने के लिए कहा गया है, क्योंकि पिछले कुछ समय से पाकिस्तान में जो कुछ हमले हुए थे या जिस तरह के हालात थे उसका जिम्मेदार जो पाकिस्तान है वो अफगानिस्तान को बता रहा था। उसी के चलते दोनों देशों में कुछ रिश्तों में खटास पैदा हुई और उसके बाद अब पाकिस्तान की तरफ से ये आदेश जारी किए गए हैं कि अफगानिस्तान के जो लोग पाकिस्तान में शरणार्थियों के तौर पर रह रहे हैं उन्हें पाकिस्तान छोड़ना होगा एक नवंबर तक। तो काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं, लेकिन विश्व कप में ये बड़ा उलटफेर हुआ है। इंग्लैंड को पहले अफगानिस्तान ने हराया था और अब पाकिस्तान को हराकर तहलका ही मचा दिया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पहली बार अफगानिस्तान ने यहाँ पर ओडीआई फॉर्मेट की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान को हराया है और बहुत बड़ी हार यहाँ से। अब पाकिस्तान के लिए सेमीफाइनल की राह कैसे बनेगी या कैसे पाकिस्तानी टीम आगे का रास्ता बना पाएगी, ये देखना काफ़ी दिलचस्प रहेगा। लेकिन यहाँ पर वाकई तारीफ करनी होगी अफगानी टीम की, जिन्होंने कमाल का प्रदर्शन यहाँ पर किया है। बाकी की अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NDTV Sports.